श्री गुरुवे नमः। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर। सत्ताईस अप्रैल 2021 यानी कि मंगलवार, जो कि कल ये दिन पड़ रहा है, तो यह दिन कुछ विशेष है। इस दिन एक तो चैत्र शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा है और इसको chaitee poonam भी कहते हैं। साथ ही इस दिन हनुमान जी की जयंती और उनका जन्मोत्सव भी मनाया जाता है। तो हनुमान जयंती की अपेक्षा उसको जन्मोत्सव कहना ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि हनुमान जी अजर अमर हैं और अभी भी वो पृथ्वी पर निवास करते हैं। तो आइए जानते हैं पंचांग के अनुसार 27 अप्रैल 2021 यानी कि मंगलवार को चैत्र शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा है, जो कि हिंदू नववर्ष की प्रथम पूर्णिमा है। इसे Chaitra Purnima और chaitee poonam भी कहते हैं। चैत्र मास की पूर्णिमा की तिथि जो है हनुमान जी को समर्पित है। इस दिन हनुमान जयंती एवं जन्मोत्सव का पर्व मनाया जाता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार माना जाता है कि इस दिन हनुमान जी का जन्म हुआ था, तो इसको हनुमान जी के जन्मोत्सव के रूप में मनाते हैं। अब इस दिन देख लेते हैं कि shubh muhurt किस किस समय रहेगा। तो 26 अप्रैल की दोपहर 12:44 से ही इसका मुहूर्त प्रारंभ हो जाएगा और यह 27 अप्रैल यानी कि मंगलवार को पूरा दिन भर रहेगा और रात्रि को यानी कि सायं नौ बजकर एक मिनट तक जो है यह shubh muhurt रहेगा। तो इस दौरान आप जो है इस तिथि का लाभ ले सकते हैं। अब इस दिन मुख्यतः क्या क्या आप कर सकते हैं, जो लोग भी शनि की साढ़े साती से पीड़ित हैं, तो साढ़े साती इस समय धनु राशि वालों पर, मकर और कुंभ राशि वालों पर चल रही है। इसी तरह जो शनि की ढैया से पीड़ित हैं यानी कि मिथुन और तुला राशि वाले विशेषकर। इसके अलावा अगर आपकी कुंडली में शनि की महादशा चल रही है, अंतर्दशा चल रही है या प्रत्यंतर दशा चल रही है, या आपकी जो जन्म कुंडली है उसमें शनि की अशुभ स्थिति है जिसके कारण आपको विभिन्न तरह की परेशानियां झेलनी पड़ रही हैं, जैसे दाम्पत्य जीवन में अगर कलह चल रहा है शनि की वजह से, या तलाक की स्थिति है, या व्यापार में हानि हो रही है, शिक्षा और करियर से जुड़ी समस्याएं हैं, या विवाह में विलंब हो रहा है, तो जिन भी समस्याओं से शनि संबंधित हों तो उसके लिए बहुत ही ये एक तरह से स्वर्णिम मुहूर्त है कल का। तो इनसे जुड़ी जो भी दिक्कतों का आप लोग सामना कर रहे हैं, विशेषकर मिथुन राशि वाले, तुला, धनु, मकर और कुंभ राशि वाले, इसके अलावा जो भी हनुमान जी के भक्त हैं, सभी के लिए यह 27 अप्रैल का जो दिन है बहुत ही उत्तम है। वैसे हनुमान जी की आराधना, उनकी पूजा पाठ, उपवास इत्यादि से ऐसा माना जाता है कि नौ ग्रह शांत होते हैं और विशेषकर पांच ग्रह प्रसन्न होते हैं, जिसमें सूर्य हैं, मंगल हैं, शनि हैं, राहु हैं, केतु हैं। तो इन पांचों ग्रहों से संबंधित आपको कोई समस्या हो या उनको अनुकूल करना हो तो आप इस दिन जो है इस दिन का लाभ ले सकते हैं। अब इस दिन आप उपाय क्या क्या कर सकते हैं? मुख्यतः आ, कल चूँकि मंगलवार रहेगा, जिस दिन हनुमान जयंती और जन्मोत्सव है, तो दोनों एक तरह से बहुत अच्छा समय बन रहा है। मंगलवार भी है, हनुमान जी का जन्मोत्सव है और chaitee poonam भी है। तो इस दिन आप व्रत व्रत और उपवास रख सकते हैं, तो इसका आपको कई गुना एक तरह से परिणाम मिलेगा बाकी सामान्य मंगलवार की अपेक्षा। इस दिन हनुमान जी को चोला चढ़ाना चाहिए। उनको चोला यानी कि वस्त्र आप सिलवा लें, जिस कलर का उनको चढ़ाते हैं उस कलर का वस्त्र उनका उनको चढ़ाना चाहिए, चोला चढ़ाना चाहिए, साथ में नारियल चढ़ा सकते हैं। इसके अलावा Hanuman chalisa और सुंदर sundarkand का पाठ जरूर करें इस दिन और हनुमान जी की विधि विधान से पूजा पाठ करें। इस हनुमान जी के लिए भोग लगा सकते हैं, उनकी आरती करें। और कल का जो दिन है chaitee poonam, इस दिन को भगवान विष्णु का के लिए भी विशेष रूप से माना जाता है। तो विशेष रूप से जैसे कुंडली में बृहस्पति आपकी अगर अनुकूल नहीं है या आप संतान प्राप्ति के लिए प्रयासरत हैं, पुत्र प्राप्ति के लिए प्रयासरत हैं, तो इस दिन आप भगवान विष्णु की पूजा पाठ, उनकी आरती इत्यादि कर सकते हैं, तो भी आपको लाभ होगा। इसके अलावा इस दिन निर्धन लोगों की मदद करें, दान करें, उनमें प्रसाद बांटें कल हनुमान जी का भोग लगा के, तो भी आपको विशेष लाभ होगा। इस दिन रोगियों की सेवा करना चाहिए, यानी रोगियों को आप तन से, मन से या धन से किसी भी प्रकार से जैसे भी सेवा कर सकें करें। बंदरों को अगर इस दिन आप गुड़ और चना खिलाते हैं तो विशेष रूप से यह लाभकारी माना जाता है। क्रोध और अहंकार से इस दिन दूर रहें, अपने आप को इन चीज़ों से दूर रखें और वाणी को मधुर बनाएं, यानी कि कल दिन भर पूरा प्रयास करें कि सबसे मधुर वाणी ही बोलें। हनुमान जी की आराधना से सूर्य, मंगल, शनि, राहु व केतु यह पांच ग्रह प्रसन्न होते हैं। तो इन पांच ग्रहों का अगर किसी से संबंधित आप कोई उपाय कर सक कर रहे हैं तो उपाय आप कर सकते हैं कल। साथ ही इन ग्रहों के मंत्रों का जप और हवन भी कल कर सकते हैं, तो इस दिन जो है आपको विशेष रूप से लाभ मिलेगा। तो कल के इस दिन का आप लोग लाभ उठाएं। साथ ही आप सभी लोगों को इस hanuman janmotsav की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हनुमान जी आपके जीवन में आपके लिए सदैव सहायक रहें। धन्यवाद, नमस्कार।